हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है Gk Ocean YouTube channel पर। I welcome you all to GK Ocean YouTube channel. और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं झारखंड राज्य से संबंधित कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट थर्टी जीके के क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इससे पहले झारखंड राज्य से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट जीके क्वेश्चन के वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, इनकी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप चाहें तो उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगी जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सोन नदी निम्न में से किस जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? आपके सामने चार ऑप्शन है, हजारीबाग, गढ़वा, लातेहार या पलामू। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, गढ़वा। ठीक है, और उसके बाद ये नदी झारखंड राज्य के पलामू जिले से बहते हुए बिहार के औरंगाबाद जिले में पहुंच जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से किस उद्योगपति को सबसे पहले भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो ये थे जे आर डी टाटा। ठीक है, इन्होंने टिस्को की स्थापना उन्नीस सौ सात ईस्वी में की थी। टिस्को को अब टाटा स्टील के नाम से जाना जाता है। याद रखिएगा, टिस्को की स्थापना उन्नीस सौ सात ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेतला राष्ट्रीय पार्क किस पशु निम्न में से किसका संरक्षित स्थान है? ठीक है, तो ये है क्या? ये है बाघ। ठीक है, ये है कहाँ पर? ये पलामू प्रखंड के अंतर्गत आता है। ठीक है, और इनका एरिया कितना है? एक हज़ार छब्बीस वर्ग किलोमीटर। ठीक है, बाघ की गणना सर्वप्रथम उन्नीस सौ बत्तीस में बेतला राष्ट्रीय पार्क में की गई थी। इतना आपको याद रखना है। पलामू का चेरो विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था अट्ठारह सौ में। ठीक है, अट-, ये जो है विद्रोह कब तक चला था? अट्ठारह सौ से अठारह सौ उन्नीस ईस्वी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, झारखंड में मुख्यमंत्री कन्यादान योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो झारखंड में मुख्यमंत्री कन्यादान योजना की शुरुआत की गई थी, ये की गई थी दो हज़ार चार में। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, ओलंपिक में भाग लेने वाले सबसे पहली हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? तो कप्तान थे कौन? तो ये थे जयपाल सिंह। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा हमारा यहाँ पे सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस जिले में जुबली पार्क स्थित है? रांची, धनबाद, जमशेदपुर या मेदिनीनगर? ठीक है, तो देखिए जुबली पार्क स्थित है कहाँ पर? ये स्थित है जमशेदपुर में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया था। ठीक है, और इसकी स्थापना भी जे आर डी टाटा जी ने की थी।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी सोन नदी में मिलती है? उत्तरी कोयल, दक्षिणी कोयल, बराकर या फल्गु? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा सो कौन सी नदी सोन नदी मिलती है? तो ये है उत्तरी कोयल, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन है यहाँ पे हमारा सही आंसर, ठीक है। इसका उद्गम स्थान कहाँ है? इसका उद्गम स्थान है रांची के पठार के मध्य भाग में, ठीक है। और ये बरसाती नदी है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि निम्न में से किस प्रदेश में सबसे अधिक कोल माइंस है? उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड या मध्य प्रदेश? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो झारखंड में सबसे अधिक कोल माइंस है, ठीक है। ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा हमारा सही आंसर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि झारखंड में कुल कितने औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण है? तो यहाँ पर हैं तीन, ठीक है। झारखंड में कुल तीन औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण है। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा कोल वाशरी कहाँ पर स्थित है? तो देखिए भारत का सबसे बड़ा कोल वाशरी कहाँ पर है? ये है बोकारो में, ठीक है। और नाम क्या है? ये है कलगारी कोल वाशरी, ठीक है। और ये एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड आंदोलन का जनक किसे कहा जाता है? आपके सामने चार ऑप्शन है, जयपाल सिंह, शिबू सोरेन, बिरसा मुंडा या जे बार्थोलमन। तो झारखंड आंदोलन का जनक कहा जाता है किसे? जे बार्थोलमन को। तो ऑप्शन नंबर फोर है यहाँ पे हमारा सही आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से कौन सा बांध बराकर नदी पर स्थित है? तो बराकर नदी पर तिलैया और मैथन, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा हमारा सही आंसर, ठीक है। तिलैया बांध भी है और मैथन बांध भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किस नदी को देव नदी के नाम से जाना जाता है? दामोदर नदी, मयूराक्षी नदी, स्वर्ण रेखा या गंगा नदी? तो जिस नदी को देव नदी के नाम से जाना जाता है ये है दामोदर नदी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर। नेक्स्ट है, महुआ डांड भेड़िया अभ्यारण्य को किस वर्ष स्थापित किया गया था? ठीक है, तो ये किया गया था 1976 में। तो ऑप्शन नंबर फोर है हमारा यहाँ पे सही आंसर, ठीक है। यहाँ पे भेड़ियों को संरक्षित किया जाता है और ये लातेहार जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमिज विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो भूमिज विद्रोह का नेतृत्व किया था किसने? गंगा नारायण जी ने, ठीक है। और इस विद्रोह का टाइम पीरियड क्या है? 1832 से 33, ठीक है। नेक्स्ट है, जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान झारखंड राज्य के किस जिले में स्थित है? ठीक है, तो ये किस जिले में स्थित है? आपके सामने चार ऑप्शन दे रखा है, ये है बोकारो जिले में। ऑप्शन नंबर वन है यहाँ पे हमारा सही आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में कुल कितने अनुमंडल हैं? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार मैंने आपसे डिस्कस किया है, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा स्थान एल्युमिनियम उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? सिंदरी, मुरी, भुरकुंडा या घाटशिला। तो कौन सा स्थान एल्युमिनियम उद्योग के लिए जो है प्रसिद्ध है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा Muri. Option number two is our correct answer. Next question है, महुआ डांड भेड़िया झारखंड राज्य के किस जिले में स्थित है? अभी मैंने आपसे डिस्कस किया था, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा लातेहार। ठीक है, और जी यहाँ पे मैंने डिस्कस किया था एल्युमिनियम उद्योग के लिए जो है मुरी प्रसिद्ध है। ठीक है, ये स, ये भी याद रख लीजिएगा, ये स्वर्ण रेखा नदी के तट पर है। फिलहाल जो हमारा ये वाला क्वेश्चन है, महुआ डांड भेड़िया झारखंड राज्य के किस जिले में स्थित है? तो ये है लातेहार में। तो ऑप्शन नंबर टू है हमारे यहाँ पे सही आंसर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, झारखंड लोक सेवा आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था 2002 में और इसका हेडक्वार्टर रांची में है। ठीक है, झारखंड की राजधानी रांची में है झारखंड लोक सेवा आयोग का हेडक्वार्टर। 2002 में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है, सिंदरी उर्वरक संयंत्र की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी किस वर्ष? उन्नीस सौ इक्यावन में। ऑप्शन नंबर वन है हमारा सही आंसर। नेक्स्ट है, हिजला मेले का आयोजन किस नदी के किनारे किया जाता है? तो ये किया जाता है मयूराक्षी नदी के किनारे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन है हमारा सही आंसर और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घाटशिला निम्न में से किसके खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है तांबे के खनन के लिए। तो ऑप्शन नंबर फोर है यहाँ पे हमारा सही आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, पलामू किला किस जिले में है? पलामू किला किस जिले में है? पलामू किला है लातेहार जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिस्को किन दो नदियों के संगम संगम पर स्थित है? टिस्को किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा खरकाई और स्वर्णरेखा के संगम पर है टिस्को। बहुत इंपॉर्टेंट, याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर थ्री है हमारा सही आंसर। महुआ डांड अभ्यारण्य में किस पशु को संरक्षित किया गया है? अभी मैंने आपसे डिस्कस किया था भेड़िया। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन है यहाँ पे हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में कौन सा जलकुंड सबसे अधिक गर्म है? सूर्यकुंड हजारीबाग, सीताकुंड मुंगेर, लक्ष्मण कुंड मुंगेर या तातापानी लातेहार। तो भारत में कौन सा जलकुंड जो सबसे अधिक गर्म है वो है कौन सा? ये है सूर्यकुंड जो कि हजारीबाग में है। तो ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा हमारा correct answer. Most important question है, एग्जाम में कई बार पूछा भी गया। देखिए इससे पहले साइंस और मैथ्स रीजनिंग के वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, इनकी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, तो आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, प्रायद्वीप पठार के किस भाग में छोटा नागपुर का पठार स्थित है? आपके सामने यहाँ पे चार ऑप्शन दे रखा है, दक्षिणी भाग, उत्तर दक्षिणी भाग, उत्तर पश्चिमी भाग या उत्तर पूर्वी भाग। तो प्रायद्वीपीय पठार के किस भाग में छोटा नागपुर का पठार है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन करेक्ट आंसर होगा उत्तर पूर्वी भाग। ठीक है, तो यहाँ पे हमने थर्टी क्वेश्चन को डिस्कस किया है। एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार मैंने आपसे डिस्कस किया है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए झारखंड राज्य के जो जी के क्वेश्चन है उसके और भी वीडियोस चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं, इनकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देखेगा। आई होप ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो। Thank you so much for watching. Thank you.